हे मा यूटीब फैमिली गोड यूवनिंग फ्रेंज कैसे हो आप सभी आई होप आप सब बहुत अचे होंगे मैं हूँ आपके दोस प्रिया और मैं आप सभी का आपके अपने यूटीब चैनल प्रिया को इस केम में बहुत बहुत सागित करती हूँ दोस्तों आज का कोशन द को आप चाहते हो उनको आप से किस बात को लेकर नफलत हो जाती है तो दोस्तों यह कोशन आप सभी के लिए बने रहे हैं इस वीडियो में क्योंकि इस वीडियो में आपको इस कोशन का एंसर देखने को मिलेगा आप से भी जानते हूँ दोस्तों अगर आपको किसी कोशन प इतने जरूर से बताईएगा कि आपको मारे कोशन का इंतजार रहता ये भी बताईएगा ठीक है एनिमल यहाँ पर दिये गए है चूजिंग के लिए तो जल्दी से किसी एक एनिमल को चूज कर ले दोस्तों क्योंकि जो एनिमल आप यहाँ पर चूज करेंगे आगे चलकर उसी एनिमल पर जो एंसर होगा वही आपके एंसर होगा I hope आपने अपना एनिमल चुन लिया होगा चुन लिया है तो बढ़ दें आगे लोडिंग की तरफ यहाँ पर एंसर लोडिंग पर लग दिया है थोड़ा सा वेट करना होगा एंसर आ जाएगा चलिए दोस्तों इंतजार के गड़ी उई ख़ट में एंसर आ चुका है जिसने भी इस लिटेली टाइगर को चूज किया है चलिए देखते हैं एंसर क्या है जिससे वो आपको बात करने के लिए मना करते हैं और आप उसी से बात करते हो तब उन्हें आपसे नफरत होने लगती है वो सोचते हैं आप मेरी बात क्यों नहीं मानते हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर किया करें इससे मुझे बहुत खुशी होती है और मैं और अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आप आती हूँ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करें शेयर भी करें वीडियो को अगर करना चाहे तो जिसने भी चूश किया इस अनिमल को यानि की डॉप को उसके लिए अंसे रे जब वो आपका जूट पकड़ते हैं तब उनको आपसे नफरत सी होने लगती है चलिए दूस्तों बढ़ते हैं आगी अगली इनिमल की तरफ जिसने भी चूश किया है इस चिंपैंजी को चलिए देखते हैं एंसे क्या है एंसे रे जब आप उनके सामने किसी और का नाम लेते हो यानि कि आप किसी और की तारिफ करने लगते हो तब उन्हें आपसे नफरत सी होने लगती है जिसने भी चूश किया है इस लिटिल कैट को उसके लिए एंसे रे उनको आपसे नफरत किसी बात को लेकर कभी नहीं होती चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगी जिसने भी चूश किया है इस मंकी को देखते हैं एंसे क्या है बात करने लगते हो तब उन्हें आपसे नफ्रस ही होने लगती है मतलब जो कभी आप बहुत गुस्सा हो जाते हो उनसे और मुझ से निकल जाता आपके कि मैं आपको छोड़ दूंगे छोड़ दूंगी तब ठीके पाई